नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV में। विवादित धर्मगुरु Zakir Naik पर मोदी का हंटर चल गया है। मोदी सरकार ने देश में नफरत और जहर फैलाने वाले Zakir Naik और उसके एन जी ओ पर एक ऐसी कार्रवाई की जिससे वामपंथियों में भी हड़कंप मच गया और सरकार ने नायक के N G O Islamic Research Foundation पर बैन पांच साल और बढ़ा दिया है। Zakir Naik पर आगे क्या शिकंजा कसेगी सरकार, देखिए इस रिपोर्ट में।
देश में धर्म के नाम पर नफरत की आग लगाने और जहर उगलने वाले Zakir Naik के बुरे दिन शुरू हो गए हैं, क्योंकि मोदी सरकार ने Zakir Naik पर इस बार जो कार्रवाई की है उससे वामपंथी बौखला गए हैं। दरअसल केंद्रीय गृह मंत्रालय ने विवादित धर्मगुरु Zakir Naik के N G O Islamic Research Foundation यानी I R F पर बड़ी कार्रवाई की और संगठन पर लगाए गए प्रतिबंध को पांच साल के लिए बढ़ा दिया। बता दें कि I R F को पहली बार सत्रह नवंबर दो हज़ार सोलह को केंद्र सरकार ने गैरकानूनी गतिविधियां रोकथाम कानून उन्नीस सौ सड़सठ के तहत एक गैरकानूनी संगठन घोषित किया था और अब गृह मंत्रालय ने Islamic Research Foundation पर एक बार फिर यू ए पी ए के तहत बैन लगाया है। गृह मंत्रालय ने एक अधिसूचना में कहा कि एन जी ओ उन गतिविधियों में शामिल है जो देश की सुरक्षा के लिए हानिकारक है, जिसमें शांति और सांप्रदायिक सद्भाव को बिगाड़ने और देश के धर्मनिरपेक्ष ताने बाने को खराब करने की क्षमता है। गृह मंत्रालय ने कहा कि Zakir Naik के बयान और भाषण आपत्तिजनक विध्वंसक हैं जो देश में माहौल बिगाड़ने वाले हैं। विवादित धर्मगुरु Zakir Naik वर्तमान में मलेशिया में रह रहा है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कहा कि Zakir Naik अपने आपत्तिजनक बयान के जरिए धार्मिक समूहों के बीच दुश्मनी और नफरत को बढ़ावा दे रहा है। नाइक भारत और विदेशों में एक खास धर्म के युवाओं को आतंकवादी कृत्य करने के लिए प्रेरित कर रहा है। मंत्रालय ने साफ कहा कि Zakir Naik अंतर्राष्ट्रीय satellite T V network, internet, print और सोशल मीडिया के माध्यम से दुनिया भर में लाखों लोगों के लिए कट्टरपंथी बयान और भाषण देता है। इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए यू ए पी ए के तहत I R F पर लगाए गए प्रतिबंध को और पांच साल के लिए आगे बढ़ाने का फैसला लिया गया है। यानी कि अब Zakir Naik बुरा फंस चुका है और आने वाले वक्त में मोदी सरकार Zakir Naik पर कोई बड़ी कार्रवाई भी कर सकती है।
Zakir Naik social media, T V और इंटरनेट के जरिए लोगों को भड़काने और भारत के खिलाफ जहर उगलने का काम करता है। इसीलिए मोदी सरकार ने इस जहरीले धर्म गुरु Zakir Naik के N G O Islamic Research Foundation पर पांच साल बैन और बढ़ा दिया है और यही चलता रहा तो मोदी सरकार जल्द इसे हमेशा के लिए उखाड़ फेंकेगी, क्योंकि इसकी कट्टरपंथी बयानबाजी से आतंकों को बढ़ावा मिल रहा है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बने रहिए Capital TV के साथ। जय हिंद।